नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, Apple टेक्नोलॉजी की दुनिया में काफ़ी बड़ा नाम है और Apple का लोगो दुनिया में सबसे ज़्यादा फेमस लोगोज में से एक है, जिसे देखते ही Apple की एक अलग तस्वीर यूजर्स के दिमाग में बनती है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि Apple के इस वर्ल्ड फेमस लोगो में जो आपको ये बाइट देखने को मिलती है, वो इस लोगो में क्यों है? इस वीडियो में हम जानेंगे इसके पीछे की पूरी कहानी। दोस्तों, Apple के इस फेमस लोगो की कहानी 1997 में शुरू हुई थी, जब steve jobs ने Apple की एडवर्टाइजिंग एजेंसी से कहा कि वो उनको एक सिंपल logo design करके दें जो वो Apple कंप्यूटर्स पर प्रिंट कर सकें। ऐसा दोस्तों उन्होंने इसलिए कहा क्योंकि Apple का ओरिजिनल आइजैक न्यूटन वाला लोगो steve jobs को काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रहा था कंप्यूटर्स पर प्रिंट करने के लिए। तब Apple की एडवर्टाइजिंग एजेंसी से rob janoff को इस काम के लिए कहा गया और steve jobs ने उन्हें सिर्फ एक बात का ध्यान रखने के लिए कहा नए लोगो में कि वो नया लोगो क्यूट नहीं होना चाहिए। जैनॉफ ने जब Apple के लोगो की डिजाइनिंग को शुरू किया तो उन्होंने लोगो के नाम की जगह उसकी इमेज पर फोकस करने के बारे में सोचा। ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि उस समय की सभी बड़ी टेक कंपनीज जैसे कि एचपी और आईबीएम अपने नाम पर ही फोकस कर रही थी, तो वो चाहते थे कि Apple इस मामले में थोड़ी डिफरेंट हो। अब जैनॉफ ने जब Apple के लोगो को डिजाइन करना शुरू किया तो पहले उन्होंने सिंपल Apple के बारे में सोचा, लेकिन क्योंकि ये कुछ फ्रूट्स जैसे कि पीच और चेरी से काफ़ी मिलता जुलता था तो उन्होंने सोचा कि वो कैसे इस लोगो को थोड़ा अलग बना सकते हैं इन फ्रूट्स से। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जैनॉफ ने इस लोगो में एक बाइट को ऐड कर दिया, जिससे इस लोगो को बाकी फ्रूट से अलग दिखने में मदद मिली और ये क्लियरली पहचान में आने लगा कि वो एक Apple ही है। जैनॉफ ने जब इस लोगो को steve jobs को प्रेजेंट किया दोस्तों, तो उन्होंने उससे कहा कि वो लोगो अच्छा है और तभी से ये लोगो Apple का ऑफिशियल लोगो बन गया। इसके कुछ समय बाद इस लोगो में छह कलर स्ट्राइप्स को भी ऐड किया गया, ये दिखाने के लिए कि Apple के कंप्यूटर्स में आप कलर इमेजेस देख सकते हैं, क्योंकि उस समय सिर्फ Apple टू कंप्यूटर में ही आप कलर ग्राफिक्स देख सकते थे और किसी और कंप्यूटर में नहीं। लेकिन दोस्तों, बहुत से लोग ये सोचते हैं कि Apple के इस लोगो में ये बाइट कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी में इस्तेमाल होने वाले शब्द बाइट से इंस्पायर होकर आई है। बाइट दोस्तों मेमोरी साइज को कैलकुलेट करने की एक यूनिट है। लेकिन दोस्तों जैनॉफ के हिसाब से जब उन्होंने Apple के लोगो को डिजाइन किया था तब उनके दिमाग में इस बाइट का ख्याल नहीं आया था। तो दोस्तों इस तरीके से Apple का ये वर्ल्ड फेमस logo design हुआ था। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।